Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat education. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को bsc_agriculture_5th_semester के एक विषय protected cultivation and secondary agriculture AG-505 का तीसरे लेक्चर का दूसरा पार्ट कराने वाला हूं। इसके पहले मैंने तीसरे लेक्चर का एक पार्ट करा दिया। देखिए, ये जो तीसरा लेक्चर था थोड़ा सा बड़ा था, इसके लिए हम लोग इसको दो पार्ट में पढ़ेंगे। इसके पहले मैंने आप लोगों को irrigation system used in green house, typical application, passive solar green house यहाँ तक पढ़ा दिया तीसरे लेक्चर में। अब इसके बाद इसका पार्ट टू पढ़ेंगे, hot air green house heating system, green house drying. तो चलिए देखते हैं सबसे पहले hot air green house heating system क्या होता है। तो पूरे वर्ष पौधों के निय-, के लिए नियंत्रित और आरामदायक वातावरण बनाने के लिए वाणिज्यिक और बड़े पैमाने पर ग्रीन हाउस संचालन में गर्म हवा Green House Heating System का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। उचित रूप से डिजाइन और रखरखाव की गई प्रणालियां सफल खेती सुनिश्चित करने की और फसल की पैदावार को अधिकतम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। ठीक है, क्या बोल रहा है कि पूरे वर्ष पौधों के लिए नियंत्रित और आरामदायक वातावरण बनाने के लिए वाणिज्यिक और बड़े पैमाने पर ग्रीन हाउस संचालन में गर्म हवा Green House Heating System का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। ठीक है, उचित रूप से डिजाइन और रख रखाव की गई प्रणालियां सफल खेती सुनिश्चित करने और फसल की पैदावार को अधिकतम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। चलिए चलते हैं आगे। इसमें पहला पॉइंट है पाले से होने वाले नुकसान का कम जोखिम। गर्म हवा विधि जो होती है hot air green house heating system, इससे क्या होता है, पाले से होने वाले नुकसान का कम जोखिम होता है। गर्म हवा हीटिंग सिस्टम ठंडी रातों के दौरान भी गर्म वातावरण बनाए रखकर पाले से होने वाले नुकसान को रोकता है। तो देखिए, पाले से रोकने वाले नुकसान को क्या करता है, कम करता है। कौन? Hot air green house heating system. आगे चलते हैं, अगला पॉइंट है थर्मो सॉरी समय पर प्रतिक्रिया। तो थर्मोस्टेट हीटिंग सिस्टम को स्वचालित रूप से सक्रिय करने की अनुमति देते हैं, जिससे यह सुनिश्चित होता है कि तापमान वांछित सीमा के भीतर बना रहे। देखिए क्या बोल रहा है कि थर्मोस्टेट हीटिंग सिस्टम जो होता है उसको ऑटोमेटिक रूप से सक्रिय करने की, एक्टिव करने की क्या करता है, अनुमति देता है, जिससे यह सुनिश्चित होता है कि तापमान वांछित सीमा के भीतर बना रहे। अगला पॉइंट कुशल ताप वितरण। अच्छी तरह से डिजाइन की गई प्रणालियां गर्म हवा का समान वितरण सुनिश्चित करती हैं, जिससे पौधों की इष्टतम वृद्धि को बढ़ावा मिलता है। अगला पॉइंट है जोनिंग संभावनाएं। तो बड़े ग्रीन हाउस को जोन में विभाजित किया जाता है। बड़े जो ग्रीन हाउस होते हैं उनको जोन में विभाजित किया जा सकता है, जिससे विभिन्न वर्गों में अनुकूलित हीटिंग की अनुमति मिलती है। क्या होता है, विभिन्न वर्ग में अनुकूलित हीटिंग की अनुमति मिलती है। अगला पॉइंट है लचीले ईंधन विकल्प। लचीला ईंधन विकल्प, इसका मतलब है कि इन प्रणालियों को प्राकृतिक गैस, प्रोपेन तेल या बायोमास जैसे नवीकरणीय विकल्पों सहित विभिन्न ईंधन स्रोतों के लिए अनुकूलित किया जाता है। लचीले ईंधन विकल्प का मतलब यह है कि यह जो प्रणालियां होती हैं, इन प्रणालियों को प्राकृतिक गैस, प्रोपेन, तेल या बायोमास जैसे नवीकरणीय विकल्पों सहित विभिन्न ईंधन स्रोतों के लिए अनुकूलित किया जा सकता है। अगला पॉइंट है लगातार तापमान। तो गर्म हवा हीटिंग सिस्टम बाहरी मौसम की स्थिति की परवाह किए बिना ग्रीन हाउस के भीतर लगातार और नियंत्रित तापमान प्रदान करता रहता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला हेडिंग है hot air green house heating system के क्या लाभ हैं, तो इनके लाभ को देखते हैं, जिसमें पहला पॉइंट है वेंटिलेशन प्रणाली। तो उचित रूप से डिजाइन किए गए वेंट और लूवर अतिरिक्त गर्मी को बाहर निकलने देते हैं और एक संतुलित तापमान सुनिश्चित करते हैं। देखिए हम लोग hot air green house system का क्या देख रहे हैं, एडवांटेज देख रहे हैं, लाभ देख रहे हैं। तो पहला पॉइंट है वेंटिलेशन प्रणाली। यह क्या करता है, यह उचित रूप से डिजाइन किए गए वेंट और लूवर अतिरिक्त गर्मी को क्या करता है, बाहर निकलने देता है और एक संतुलित तापमान सुनिश्चित करता है। अगला पॉइंट है थर्मोस्टेट। तो थर्मोस्टेट्स तापमान की निगरानी करते हैं और वांछित सेटिंग्स के आधार पर हीटिंग सिस्टम को नियंत्रित करते हैं। अगला पॉइंट है पंखे और ब्लोअर। पंखे और ब्लोअर गर्म हवा को प्रसारित करने में मदद करते हैं, जिससे पूरे ग्रीन हाउस में समान वितरण सुनिश्चित होता है। अगला पॉइंट है नलिकाएं और पाइप। देखिए इसमें कुछ समझाने लायक बात नहीं है, इसकी वजह से समझाया नहीं जा रहा है। ठीक है, कुछ समझाने जाए जब कुछ रहेगा तो समझा दिया जाएगा। अगला पॉइंट है नलिकाएं और पाइप। तो इनका उपयोग गर्म हवा को ताप स्रोत से ग्रीन हाउस के आंतरिक भाग तक ले जाने के लिए किया जाता है। नलिकाएं और पाइप अगला पॉइंट है। तो इन इनका उपयोग होता है गर्म हवा को ताप स्रोत से ग्रीन हाउस के आंतरिक भाग तक ले जाने के लिए किया जाता है। अगला पॉइंट है हीट एक्सचेंजर। तो एक हीट एक्सचेंजर दो धाराओं को मिलाए बिना दहन गैसों से गर्मी को आने वाली हवा में स्थानांतरित करता है। अगला पॉइंट ऊष्मा स्रोत। तो यह भट्टी, बॉयलर या अन्य हीटिंग इकाइयों की हो सकती है जो गर्म हवा उत्पन्न करती है। यह भट्टी, बॉयलर या अन्य हीटिंग इकाइयां हो सकती हैं जो क्या करती है, गर्म हवा को उत्पन्न करती है। अगला पॉइंट है hot air green house system heating system के घटक, component of hot air green house heating system. इसमें पहला पॉइंट है जोनिंग। तो बड़े ग्रीन हाउस को जोन में विभाजित किया जा सकता है। प्रत्येक की अपनी हीटिंग इकाई और थर्मोस्टेट होती है। यह विभिन्न संयंत्र अवस्थाओं के आधार पर हीटिंग के बेहतर और अनुकूलन की अनुमति देता है। अगला पॉइंट है वेंटिलेशन। देखिए वेंटिलेशन का हर जगह यूज हो रहा है, इसका मतलब कि यह इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको याद रखिएगा वेंटिलेशन से क्या मतलब होता है। अगला पॉइंट वेंटिलेशन। तो ओवर हीटिंग को रोकने के लिए गर्म हवा हीटिंग सिस्टम में पर्याप्त वेंटिलेशन महत्वपूर्ण है। उचित रूप से डिजाइन किए गए।
वेंटिलेशन सिस्टम जरूरत पड़ने पर अतिरिक्त गर्मी को बाहर निकलने देते हैं, जिससे तापमान संतुलित रहता है। जिससे क्या होता है, तापमान संतुलित रहता है। अगला पॉइंट है थर्मोस्टेट नियंत्रण। थर्मोस्टेट नियंत्रण का मतलब क्या है कि ग्रीन हाउस के अंदर तापमान की निगरानी के लिए थर्मोस्टेट का यूज किया जाता है। जब तापमान एक निर्धारित बिंदु से नीचे चला जाता है तो तापमान को वांछित स्तर तक बढ़ाने के लिए हीटिंग सिस्टम सक्रिय हो जाता है। क्या बोल रहा है कि ग्रीन हाउस के अंदर तापमान की निगरानी के लिए एक थर्मोस्टेट का उपयोग किया जाता है। जब तापमान एक निर्धारित बिंदु से नीचे चला जाता है तो तापमान को वांछित स्तर तक बढ़ाने के लिए हीटिंग सिस्टम सक्रिय हो जाता है। अगला पॉइंट है वितरण। गर्म हवा को नलिकाओं, पंखों और ब्लोअर के नेटवर्क का उपयोग करके वितरित किया जाता है। गर्म हवा को नलिकाओं, पंखों, पंखे और ब्लोअर के नेटवर्क का उपयोग करके वितरित किया जाता है। एक घटक पूरे ग्रीन हाउस में गर्म हवा को समान रूप से वितरित करने में मदद करते हैं। अगला पॉइंट है हीट एक्सचेंज। हीट एक्सचेंज मतलब यह है कि गर्म हवा को हीट एक्सचेंजर के माध्यम से पारित किया जाता है, जो गर्मी को ग्रीन हाउस के भीतर प्रसारित हवा में स्थानांतरित करता है। यह दहन उत्पादों और ग्रीन हाउस वायु के बीच सीधे संपर्क को रोकता है, जिससे सुरक्षा और वायु गुणवत्ता क्या होती है, सुनिश्चित होती है। अगला पॉइंट देखते हैं उष्मा स्रोत। उष्मा स्रोत का क्या मतलब है, तो गर्म वायु तापन प्रणालियों के लिए उष्मा स्रोत भिन्न भिन्न हो सकते हैं। या प्राकृतिक गैस, प्रोपेन, तेल या यहाँ तक कि बायोमास द्वारा संचालित एक केंद्रीय हीटिंग इकाई हो सकती है। ताप स्रोत गर्म हवा उत्पन्न करता है, जिससे पूरे ग्रीन हाउस को ग्रीन हाउस को वितरित किया जाता है। ठीक है, तो यह था इसका कंपोनेंट, इसका एडवांटेज। अब चलिए देखते हैं आखिरी इसमें जो पॉइंट था ग्रीन हाउस ड्राइंग, उसको देखेंगे। ग्रीन हाउस ड्राइंग, तो ग्रीन हाउस सुखाना जिसे बोलते हैं, तो ग्रीन हाउस सुखाने, जिसे ग्रीन हाउस सुखाने की तकनीक के रूप में भी जाना जाता है, यह फलों, सब्जियों, जड़ी बूटियों और यहाँ तक कि फूलों जैसे विभिन्न कृषि उत्पादों को कुशलतापूर्वक और प्रभावी ढंग से सुखाने के लिए नियंत्रित ग्रीन हाउस वातावरण का उपयोग करने की एक विधि है। यह दृष्टिकोण सुखाने की प्रक्रिया के लिए इष्टतम स्थितियां बनाने के लिए ग्रीन हाउस संरचना के लाभों का उपयोग करता है, जिसके परिणाम स्वरूप उत्पाद की गुणवत्ता अधिक होती है और सुखाने का समय कम हो जाता है। यहाँ ग्रीन हाउस सुखाने का विस्तृत विवरण दिया गया है। पहला पॉइंट सॉरी पॉइंट है ग्रीन हाउस सुखाने का कार्य, जिसमें पहला पॉइंट है ग्रीन हाउस पर्यावरण।
तो ग्रीन हाउस भी नियमित तापमान, आर्द्रता और वेंटिलेशन के साथ एक नियंत्रित वातावरण प्रदान करता है। यह वातावरण नमी हटाने को बढ़ावा देने वाली स्थितियां बनाकर कृषि उत्पादों को सुखाने के लिए अनुकूल होता है। अगला पॉइंट वायु परिसंचरण। तो समान रूप से सुखाने के लिए उचित वायु परिसंचरण महत्वपूर्ण है। वेंटिलेशन सिस्टम, पंखे और एग्जॉस्ट वेंट रणनीतिक रूप से यह सुनिश्चित करने के लिए तैनात किए गए हैं कि नम हवा को शुष्क बाहरी हवा से बदल दिया जाए। नम हवा को शुष्क बाहरी हवा से बदल दिया जाए। अगला पॉइंट देखते हैं, ग्रीन हाउस के भीतर तापमान बढ़ाने के लिए सौर ऊर्जा, प्राकृतिक गैस या अन्य ताप स्रोतों को नियोजित किया जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट है आर्द्रता नियंत्रण। तो ग्रीन हाउस सुखाने में फफूंदी के विकास को रोकने के लिए और कुशल सुखाने के लिए, कुशल ड्राइंग को प्राप्त करने के लिए आर्द्रता के स्तर का प्रबंधन करना शामिल होता है। आर्द्रता नियंत्रण तंत्र जैसी वाष्पीकरणीय शीतलन, ह्यूमिडिफायर या वेंटिलेशन वांछित आर्द्रता सीमा को बनाए रखने में मदद करता है। अगला पॉइंट है सेल्विंग या रैक। कृषि उत्पादों को ग्रीन हाउस के भीतर रैक या सेल्विंग पर रखा जाता है। ये रैक उत्पादों के चारों ओर उचित वायु प्रवाह की अनुमति देते हैं, जिससे समान सुखाने की सुविधा मिलती है। अगला पॉइंट है निगरानी और नियंत्रण। ठीक है, हम लोग गर्म हवा विधि देख रहे हैं, सॉरी ड्राइंग विधि को देख रहे हैं। ड्राइंग विधि क्या कार्य है, ठीक है, निगरानी और नियंत्रण। आधुनिक ग्रीन हाउस सुखाने की प्रणालियों में अक्सर तापमान, आर्द्रता और अन्य पर्यावरणीय कारकों की निगरानी के लिए सेंसर व ऑटोमेटिक नियंत्रण मशीन शामिल होते हैं। ये नियंत्रण सुनिश्चित करते हैं कि सुखाने की स्थितियां इष्टतम सीमा के भीतर रहें। अगला पॉइंट है ग्रीन हाउस सुखाने का लाभ, जिसमें पहला पॉइंट है तेज सुखाने का समय। ग्रीन हाउस का नियंत्रण वातावरण पारंपरिक खुली हवा में सुखाने के तरीकों की तुलना में तेजी और अधिक कुशल सुखाने के कारण बनता है। मतलब ग्रीन हाउस सुखाने का लाभ हम लोग देख रहे हैं, तो यह क्या करता है, तेजी से सुखाता है। अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट है उच्च गुणवत्ता वाले उत्पाद। नियंत्रित सुखाने की स्थिति कृषि उत्पादों के रंग, स्वाद और पोषण सामग्री को संरक्षित करती है, जिसके परिणाम स्वरूप बेहतर गुणवत्ता वाले अंतिम उत्पाद प्राप्त होते हैं। अगला पॉइंट है खराब होने में कमी। तो मौसम परिवर्तन और कीटों के कारण खराब होने का कम जोखिम ग्रीन हाउस सुखाने का एक महत्वपूर्ण लाभ होता है। अगला पॉइंट है साल भर सुखाना। ग्रीन हाउस बाहरी मौसम की स्थिति के बावजूद साल भर सुखाने में सक्षम होते हैं, जिससे लगातार उत्पादन की अनुमति मिलती है। अगला पॉइंट है दूषित पदार्थों से सुरक्षा। ग्रीन हाउस का संलग्न वातावरण सूखने वाले उत्पादों को धूल, कीड़ों और अन्य दूषित पदार्थों से बचाता है। अगला पॉइंट है ऊर्जा दक्षता। सौर ऊर्जा का यूज हीटिंग के लिए किया जा सकता है, जिससे यह प्रक्रिया अधिक ऊर्जा कुशल और पर्यावरण के अनुकूल बन जाती है। अगला पॉइंट देखते हैं ग्रीन हाउस सुखाने के अनुप्रयोग। ठीक है, ग्रीन हाउस सुखाने के अनुप्रयोग।
Application of green house drying drying sorry. अगला जिसमें पहला पॉइंट है फलों और सब्जियों को सुखाना, मतलब इसका कहाँ कहाँ पर हम लोग उपयोग करते हैं ग्रीन हाउस सुखाने का, ठीक है। तो फलों, सब्जियों, जड़ी बूटियों और मसालों को सुखाने के लिए ग्रीन हाउस सुखाने का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। अगला पॉइंट है फूलों और जड़ी बूटियों को सुखाना, इसका उपयोग पाक या औषधि उपयोग जैसे विभिन्न प्रयोजनों के लिए फूलों, जड़ी बूटियों और वनस्पति को सुखाने के लिए किया जाता है। अगला पॉइंट है बीज सुखाना, ग्रीन हाउस सुखाने से बीज को सुखाने में मदद मिल सकती है, जिससे उनकी दीर्घायु व्यवहार्यता सुनिश्चित हो सकती है। अगला पॉइंट है विशिष्ट फसलें, विशिष्ट विशेष फसलें जिन्हें नियंत्रित सुखाने की स्थिति की आवश्यकता होती है, जैसे कि चाय की पत्ती, विशिष्ट औषधि पौधा ग्रीन हाउस सुखाने में लाभान्वित हो सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब हम लोगों ने क्या देखा कि यह फूलों और जड़ी बूटियों सुखाता है, फलों और सब्जियों को सुखाता है, बीजों को सुखाता है, विशिष्ट फसलों को सुखाता है। ग्रीन हाउस सुखाने की प्रक्रिया में तेजी लाते हुए कृषि उत्पादों की गुणवत्ता और विशेषताओं को संरक्षित करने का एक आधुनिक और कुशल तरीका यह है कि उत्पाद की गुणवत्ता बनाए रखने, खराब होने को कम करने और साल भर उत्पादन को सक्षम करने में इसके फायदों के कारण इसे लोकप्रियता मिली है, ठीक है। तो यह आप लोगों का तीसरा लेक्चर जो था, जिसको दो पार्ट में हम लोगों ने पढ़ा, यह पूरा खत्म हो चुका है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। देखिए जो कुछ समझाने लायक नहीं था इसलिए मैंने इसमें कुछ समझाया नहीं, और जहाँ पर समझाने लायक होता है मैं आप लोगों को समझा देता हूँ, तो इसलिए यहाँ पर कुछ समझाया नहीं गया क्योंकि कुछ समझाया लायक नहीं था, ठीक है। यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और यदि आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।